विश्वु बैंक ने मोधी सरकार को राहत की खबर दी है विश्वु बैंक की मा ने तो भारत की विकासदर लगातार बढ़ रही है विकासदर चालू वित्वर्ष के अन तक 7.3% के आकने को छू सकती है और अर्थव्यवस्था तेजी पकड़ते हुए अगले 2 साल में 7.5% की विकासदर तक पहुंच सकती है वैश्विक कर्ददाता ने दक्षिर एशिया को लेकर जारी अपनी रिपोर्ट में कहा है कि भारती अर्थव्यवस्था नोटबंदी और GST लागू करने से आई अस्थाई गतिरोध से उबर्ती दिख रही है हाला कि ये भी आशंका जताई गई है कि घरेलू जोखिम और गैर अनुकूल वैश्विक माहौल मैक्रो एकोनॉमिक संभावनाओं को प्रभावित कर सकते है विशु बैंक ने रिपोर्ट में कहा है कि भारती अर्थव्यवस्था ने वित्व वर्ष 2017-18 में 6.7 फीजदी की विकास दर हासिल की थी जिसमें हालिया महिनों के दौरान तेजी भी शामिल है रिपोर्ट में कहा गया है कि GST को लागू करना और बैंकों का रिकैपिटलाइजेशन करना भारत के विकास को मजबूत कर रहा है और इसके आगे भी तेजी पकड़े रहने की संभावना है